हेलो स्टूइन वर्ड पेट बनाने वाले हैं सेवन लेसन में हम एंगलिश की ग्रामेर की बूख है उसमें हम देखेंगे 16 और 17, 18 और 19, 20 फाइव लेसन देखना है ही, शी, एंड इट इसका यूज क्या होता है वो देखेंगे शी लेडी में होता है कोई भी बर्डज अनिमल्स सब में की या जाता है वस्तू यानि कोई चीज होती है उसमें पोस्ट उछी आ है, लेडी है, टो शी ऑनर्स बोईज है, ही इस अनुषी इक बंलुन से कोई च्ञज है दो इट इस आ बलुन ही स्षीपर है, तो इस अनुषीपर शीज़ टीचर, अब वर्ड पेर, तो कप का पेर किस के साथ आएगा, तो कि सोसर, शूज का शोक्स के साथ आएगा, नाइफ का फ्रोक के साथ आएगा, बो का एरो के साथ, बोट का बोल, बेट का बोल के साथ, ब्रेड का बटर के साथ, और डील का स्ट्रेड के साथ, तो यह पेर बढ़ना के ऐसे लिख देने शू शोक्स नैफ फ्रोक बो अरो बेड बोल ब्रेड बटर नीडल और ट्रेड अब है 18 एड मैन आउट तो ए उसमें से हमें क्या करना है तो इसमें से हमें लाइन चार है काफ कप और फोल तो यह तो तीनों बच्चे हैं तो इसमें से अलग क्या हुआ तो लाइन एलिफॉन टाइगर और जीब्रा पेरो यह तीनों तो एनिमल है और यह क्या है बर्र्ड तो इह अलग हुआ संफ्लावर रोज एपल और जास्मीन वह तिनों फ्लावर है तो यहां फ्रूट एक ही बच्चा यह से हमें यहां देख और तीनों से और यहां है होर्स आइस लीप्स इयर तो यहां केप अलग हुई यह तिनों बोड़ी पार्ड से ड्रेड यलो और वाइट यह तिनों कलर है रोज अलग हुआ फ्राइड़ संडे मंडे और जन्युरी यह तो मंद के नहीं में गर्ल लैड़ी वूमन और यहां बोई अलग हुआ तो एड़ में आउट दो फोलोविंग ग्रूप कंपाउंड वर्ड यह दोनों है उसे कंबाइन करना है तो टूथ और ब्रस तो क्या हुआ टूथ ब्रस रेइन और बो तो क्या हुआ रैंबो संड और फ्लोवर तो संड फ्लोवर आर्म चेर तो क्या हुआ आर्म चेर फूट और बोल तो फूट बोल तो बिगेर वर्ड बन और 20, Capital letters and Full stop अब यह sentence दिएगे उसमें फूल स्टॉप लगाना भी सिखना है और फॉर्स्ट जहाँ जहाँ हमें capital letter साथ ही वह हमें लिखना है तो फॉर्स्ट हमेशा capital letter ही होगा sentence में फॉर्स्ट जहाँ से sentence चालू होगा वहाँ हमेशा capital letter होगा तो यहाँ देखो I capital है यहाँ N capital है यहाँ दो में T capital है यहाँ पहले A capital है और यहाँ M capital है यहाँ R capital है और सारे sentence जब पुड़े होगे तो क्या आएगा full stop एसे हमें full stop करना है एसे full stop बोलते है point करके full stop बनाने तो आज के थे 15 to 20 lesson तो आपको क्या करने है सारे learn करने है और notebook में लिखने है और समदने